Hello guys, welcome to another new video of this channel. So अगर आप SSC MTS 2022 के एस्पिरेंट हैं तो आपके लिए एक Bad News है। वो Bad News ये है कि आपकी वैकेंसीज जो है उसको वापस से डिक्रीज़ कर दिया गया है। अब कितनी क्या वैकेंसीज डिक्रीज़ हुई हैं, किस एज ग्रुप के लिए आपकी Vacancy decrease हुई है, इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे। साथ ही हम देखेंगे कि आपका जो रिजल्ट है आखिरकार वो और कितना इंतजार आप करवाएगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा फुल इन्फॉर्मेशन के लिए, किसी भी पार्ट को स्किप मत करिएगा। काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है आप सभी के लिए। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेक श्योर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दिया होगा ताकि कोई भी न्यू वीडियो इस चैनल पर अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक पहुँच जाए। ऑलराइट गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले के। तो देखिए, SSC MTS 2022 में जब वैकेंसीज आउट हुई थी SSC MTS and हवलदार के लिए, तो आपकी टोटल जो वैकेंसी थी वो 12,523 थी। फिर 11 अक्टूबर 2023 को एक नोटिफिकेशन जारी होता है, फाइनल वैकेंसीज आउट होती हैं, जहां पे अब जो आपकी फाइनल वैकेंसी है वो कितनी बचती है, 11,788, मतलब आपकी टोटल 735, मतलब 735 वैकेंसीज जो है उसको कम कर दिया जाता है। ठीक है, तो फाइनल वैकेंसीज जब आउट होती हैं तो मतलब जो आपको हम लोग रिजल्ट बताते थे कि एक्सपेक्टेड डेट आपके रिजल्ट की ये है, तो उसका बेसिस क्या रहता था कि जैसा आपका प्रीवियस ईयर में क्या होता था कि जब भी मतलब पिछले साल क्या हुआ था या उसके पहले भी क्या होता था कि जब भी आपकी फाइनल वैकेंसीज आउट होती थी तो उसके दो दिन बाद आपका जो रिज़ल्ट था वो आ जाता था। ठीक है, तो जो भी आपको बताया जा रहा है रिज़ल्ट के बारे में कि इस डेट पर रिज़ल्ट आ सकता है, ठीक है, आपका रिज़ल्ट इस तारीख तक आ सकता है, तो वो किस बेसिस पे बताया जाता है, इसी बेसिस पे कि हाँ आपकी फाइनल वैकेंसीज अपडेट हो चुकी हैं, आउट हो चुकी हैं, तो आपका रिजल्ट जो है वो दो तीन दिन के अंदर आ जाएगा। तो उसी आधार पर आपको जो है हम लोग भी अभी तक बताते थे कि हाँ रिज़ल्ट आ रहा है या रिज़ल्ट इस दिन आ सकता है, एक्सपेक्टेड डेट बताया बताते थे। लेकिन इस बार जो है एसएससी पता नहीं किसी डायरेक्शन में है कि फिर से जो है वैकेंसीज उसको फिर से डिक्रीज़ कर दिया गया है। ठीक है, फिर से आपकी जो है वैकेंसी को अपडेट किया गया है और अब पहले जो आपकी 11,788 वैकेंसी थी उसको चार और कम कर दिया गया है और जब जो आपकी अब करंट वैकेंसी बची है, अब आपकी वैकेंसी जो है वो है 11,784, ठीक है, 11,784 जो है अब आपकी वैकेंसी है। अब जानते हैं कि किस एज ग्रुप के लिए इस वैकेंसी को कम किया गया है, तो 18 से 27 एज ग्रुप जो है उसके लिए इस वैकेंसी को कम किया गया है। उनके लिए टोटल वैकेंसी पहले थी 2740, अब चार उसमें कम कर दिया गया है, तो अब जो उनकी वैकेंसी बची है वो है 2736। ठीक है, तो फोर वैकेंसीज जो है टोटल उसको रिड्यूस किया गया है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं वैकेंसीज को वापस से रिड्यूस कर दिया गया है, जिसकी वजह से कट ऑफ पर थोड़ा बहुत इम्पैक्ट जो है फिर से देखने के लिए मिलेगा। और बात करें अगर अब रिजल्ट डेट की, तो मैंने जैसे कि आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जो आपका रिजल्ट डेट है वो किसी को मालूम नहीं रहता है, सब एक्सपेक्टेड रिजल्ट डेट बताते हैं। और वो किस बेसिस पे बताते हैं कि जैसे कि आपके जो पिछले टाइम में जो रिजल्ट आया करता था कि जैसे ही आपकी फाइनल वैकेंसीज आउट होती थी उसका नोटिफिकेशन आउट होता था, उसके लगभग दो से तीन दिन में आपका रिजल्ट जो है वो आउट हो जाता था। ठीक है, बट इस बार जो है वो कुछ मतलब अलग ही देखने के लिए मिल रहा है। आपकी फाइनल वैकेंसीज पहले आउट हुई, ठीक है, उसके बाद फिर से आपका अपडेट हुआ, फिर से आपकी चार वैकेंसीज जो है कम की गई। अब इसको फाइनल मान के अगर अब इसको फाइनल मान, मान के अगर हम चलें तो दो से तीन दिन में तो आपका रिजल्ट जो है वो आ जाना चाहिए, क्योंकि हर बार ऐसा ही होता है कि फाइनल वैकेंसीज जो है वो अपडेट होती हैं और आपका रिजल्ट उसके दो से तीन दिन में आ जाती हैं। तो अगर मैं रिजल्ट की बात करूँ तो आप मान के चलिए कि अगर आपकी यही फाइनल वैकेंसी है ग्यारह हज़ार सात सौ चौरासी, तो आपकी अपडेट हो चुकी है अब, तो दो से तीन दिन में आपका रिजल्ट जो है वो आ जाना चाहिए, ठीक है। मैं क्या बोल रही हूँ, मार्क माय वर्ड्स, आ जाना चाहिए। तो आप इसको ऐसे मत लेके बैठ जाइएगा कि आपने बोला था कि दो से तीन दिन में आ ही जाएगा तो क्यों नहीं आया। तो भाई देखिए, रिजल्ट तो हम बनाते नहीं हैं, जो रिजल्ट बनाता है उसको अपलोड करना है, उसको रिजल्ट देना है, तो हम बस आपको एक्सपेक्टेड डेट बता सकते हैं। मतलब वो भी कैसे बता सकते हैं कि हम लोग प्रीवियस ईयर के देखते हैं कि हाँ प्रीवियस ईयर में ऐसे ही आपका रिजल्ट जो है वो आता था कि आपका फाइनल वैकेंसीज आउट होती है, देन आपका रिजल्ट आता है दो से तीन दिन में। तो रिजल्ट आपका इस हफ्ते में आ जाना चाहिए बिकॉज फाइनल वैकेंसीज तो आउट हो चुकी हैं। So thank you guys for watching this video. अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो do like, comment, share with your friends and do not forget to subscribe this channel for more such kind of informative videos regarding to your government job vacancies.